नमस्कार, दृष्टि आई.ए.एस के Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। तो चलिए कल के रिकैप से आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। कल पहले सवाल के तौर पर आपसे पूछा गया था, विश्व सामाजिक न्याय दिवस कब मनाया जाता है? उत्तर है 20 February. दूसरा सवाल, हाल ही में कौन सा एयरपोर्ट भारत का पहला single use plastic free airport बना है? उत्तर है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, नई दिल्ली। तीसरा सवाल, निम्नलिखित में से कौन सी airlines in flights broadband service शुरू करने वाली है? उत्तर है विस्तारा। चौथा सवाल, हाल ही में जारी टाइम्स हायर एजुकेशन रैंकिंग्स में भारत के कितने विश्वविद्यालय टॉप 100 में शामिल हैं? उत्तर है 11। पांचवा सवाल, 20 February को निम्नलिखित में से किस राज्य का राज्य स्थापना दिवस मनाया जाता है? उत्तर है अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम। छठा सवाल, कला कुंभ प्रदर्शनी का संबंध किससे है? उत्तर है हस्तशिल्प। सातवां सवाल, हाल ही में गोंड रानी कमलापति की 32 फुट ऊंची प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया गया? उत्तर है भोपाल। आठवां सवाल, हाल ही में किस स्थान से अर्बन लिजर्ड की नई प्रजाति की खोज की गई है? उत्तर है गुवाहाटी। नौवां सवाल, हाल ही में किस देश ने रा टू क्रूज मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? उत्तर है पाकिस्तान। और कल के सेशन का अंतिम सवाल है, AFC women's Asian cup 2020 की मेजबानी किस देश द्वारा की जाएगी? तो इसका सही जवाब है भारत। तो चलिए बात करते हैं कल के अभ्यास प्रश्न की। कल हमने आपसे पूछा था, हाल ही में जारी सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स में भारत किस पायदान पर है? सत्तरवें, सतहत्तरवें, एक सौ पंद्रहवें या फिर एक सौ इकतीसवें? हाल ही में जारी सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स में भारत सतहत्तरवें पायदान पर रहा है। वहीं फ्लोरिशिंग इंडेक्स के मामले में भारत ने एक सौ इकतीसवां स्थान हासिल किया। संधारणीय विकास लक्ष्य के मद्देनजर संयुक्त राष्ट्र ने हाल ही में यह रिपोर्ट जारी की है। विश्व स्वास्थ्य संगठन, यूनिसेफ और द लांसेट मेडिकल जर्नल द्वारा इस रिपोर्ट को संयुक्त रूप से कमीशन किया गया। यह रिपोर्ट 180 देशों पर आधारित है। रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, सऊदी अरब 10 बड़े उत्सर्जक देशों में शामिल रहे। सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स में कार्बन उत्सर्जन को सतत विकास लक्ष्य 2030 से तुलना कर देशों को रैंकिंग दी जाती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, सतहत्तरवें स्थान पर। आज के सेशन का पहला सवाल, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाया जाता है? 10 जनवरी, 20 February, 21 February या फिर 14 सितंबर?
आज यानी 21 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया जाता है। भाषाई और सांस्कृतिक विविधता और बहुभाषावाद को बढ़ावा देने के लिए फरवरी 2000 से हर साल अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया जाता है। इस दिन को मनाने का मकसद भाषाई विविधता की सुरक्षा करना है। यूनेस्को इस साल लैंग्वेजेस विदाउट बॉर्डर्स थीम के साथ इस दिवस को मना रहा है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी 21 फरवरी। ऑप्शंस में दिए गए कुछ अन्य विकल्पों की बात करें तो 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है, 20 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय सामाजिक न्याय दिवस मनाया जाता है और 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है। Question number two, North East Sustainable Development Goals Conclave 2020 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? बिहार, असम, महाराष्ट्र या फिर Gujarat? North East Sustainable Development Goals Conclave 2020 का आयोजन असम में किए जाने की घोषणा की गई है। नीति आयोग इस संगोष्ठी का आयोजन कर रहा है। पूर्वोत्तर परिषद, असम सरकार, टाटा ट्रस्ट, यूएनडीपी और विकासशील देशों के लिए अनुसंधान और सूचना प्रणाली के सहयोग से इस संगोष्ठी का आयोजन हो रहा है। 24 से 26 फरवरी 2020 तक इस तीन दिवसीय संगोष्ठी का आयोजन गुवाहाटी में असम प्रशासनिक स्टाफ कॉलेज में होगा। संगोष्ठी में 25 और 26 फरवरी को तकनीकी सत्र का आयोजन किया जाएगा। यूएनडीपी इंडिया की स्थानिक प्रतिनिधि सुश्री सोको नोडा समापन सत्र को संबोधित करेंगी। गौरतलब है कि नीति आयोग को राष्ट्रीय और क्षेत्रीय स्तर पर दीर्घकालिक विकास लक्ष्यों को लागू करने और इसकी निगरानी करने का दायित्व सौंपा गया है। 2030 तक दीर्घकालिक विकास लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए पूर्वोत्तर क्षेत्र में प्रगति महत्वपूर्ण है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है option B Assam. Question number three, हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने तीन साल की अवधि के लिए बाईसवें भारतीय विधि आयोग के गठन को मंजूरी दी है। भारतीय विधि आयोग का मूल रूप से गठन कब किया गया था? उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ पचपन या फिर उन्नीस सौ अट्ठावन। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने तीन साल की अवधि के लिए बाईसवें भारतीय विधि आयोग के गठन को मंजूरी दे दी है। इसके लाभों की बात करें तो इससे सरकार को विचारणीय विषयों के अनुसार अध्ययन और सिफारिश के लिए आयोग को सौंपे गए कानून के विभिन्न पहलुओं के बारे में एक विशेषज्ञता प्राप्त निकाय से सिफारिशें मिलने का लाभ मिलेगा। भारतीय विधि आयोग की पृष्ठभूमि की बात करें तो आयोग का मूल रूप से 1955 में गठन किया गया था। इक्कीसवें भारतीय विधि आयोग का कार्यकाल 31 अगस्त 2018 तक था। विधि आयोग ने अभी तक कुल 277 रिपोर्टें प्रस्तुत की हैं। आपको बता दें कि भारतीय विधि आयोग भारत सरकार द्वारा समय समय पर गठित एक गैर सांविधिक निकाय है। प्रत्येक तीन साल के लिए इसे पुनर्गठन किया जाता है। बाईसवां विधि आयोग सरकारी राजपत्र में गठन के आदेश के प्रकाशन की तिथि से तीन वर्ष की अवधि के लिए गठित किया जाएगा।
तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी 1955। क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में जारी world wide education for the future index 2019 में भारत किस पायदान पर रहा? तीसवें, पैंतीसवें, चालीसवें या फिर पैंतालीसवें? World wide education for the future index यानी W E F F I two thousand nineteen में भारत पांच पायदान की छलांग लगाकर पैंतीसवें पायदान पर पहुंच गया है। भारत युवाओं को भविष्य के लिए कौशल सिखाने के मामले में प्रगति कर रहा है। गौरतलब है कि W E F F I two thousand nineteen को द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा प्रकाशित किया गया है। यह सूचकांक छात्रों को कौशल आधारित शिक्षा से लैस करने की उनकी क्षमताओं के आधार पर देशों को रैंक देता है। भारत 2019 में तीन श्रेणियों मसलन नीति पर्यावरण, शिक्षण पर्यावरण और समग्र सामाजिक आर्थिक परिवेश के आधार पर तिरपन के कुल स्कोर के साथ समग्र सूचकांक में पैंतीसवें पायदान पर है। 2018 की रैंकिंग में भारत इकतालीस दशमलव दो के समग्र स्कोर के साथ चालीसवें पायदान पर था। इस बार के इंडेक्स में फिनलैंड, स्वीडन, न्यूजीलैंड, सिंगापुर और नीदरलैंड्स ओवरऑल रैंकिंग में शीर्ष पांच पायदान पर काबिज रहे। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी पैंतीसवें पायदान पर। क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में जारी नेचर रैंकिंग इंडेक्स 2020 में किस भारतीय संस्थान ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? IISc Bengaluru, TIFR Mumbai, CSIR New Delhi या फिर IIT Bombay. Nature ranking index 2020 बीते दिनों जारी की गई। यह रैंकिंग टोटल रिसर्च आउटपुट पर आधारित है। यह रैंकिंग संस्थानों द्वारा 1 दिसंबर 2018 से 30 नवंबर 2019 तक किए गए टोटल रिसर्च आउटपुट के आधार पर जारी की गई है। Council of scientific and industrial research यानी CSIR नई दिल्ली को इस इंडेक्स में पहला स्थान दिया गया है। भारतीय विज्ञान संस्थान यानी IISc बेंगलुरु को दूसरा स्थान दिया गया है, जबकि भारत में तीसरा स्थान Tata institute of fundamental research यानी TIFR Mumbai को दिया गया। वहीं अनुसंधान कार्य से जुड़े शीर्ष विषयों में शामिल हैं पृथ्वी एवं पर्यावरण विज्ञान, भौतिकी विज्ञान, रसायन विज्ञान और जीवन विज्ञान। इस सूची में शामिल हुए अन्य भारतीय संस्थान हैं Homi Bhabha national institute, IIT Bombay, IIT Madras, Indian association for the cultivation of science, Indian institute of science education and research Kolkata, IIT Guwahati और IISER Pune. तो इस प्रश्न का सही जवाब है option C CSIR New Delhi. Question number six, हाल ही में निम्नलिखित में से किसे CMS के परिशिष्ट वन में शामिल किया गया है? Great Indian bustard, Asiatic elephant, Bengal florican या फिर उपर्युक्त सभी। भारत से इंडेंजर्ड स्पीसीज मसलन ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, एशियाई हाथी और बंगाल फ्लोरिकन को अब वैश्विक संरक्षण सूची में शामिल किया गया है।
ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को तेरहवें कॉप का शुभंकर भी बनाया गया है। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड अब एक्सटिंक्शन का सामना कर रहा है। मौजूदा वक्त में मात्र 150 से 200 ग्रेट इंडियन बस्टर्ड ही देश में मौजूद हैं। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड एशियाई हाथी और बंगाल फ्लोरिकन को अब सीएमएस के परिशिष्ट वन में शामिल किया गया है। सीएमएस दरअसल संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के तहत एक वैश्विक इंस्ट्रूमेंट है जो उन्नीस सौ तिरासी में अस्तित्व में आया था। सीएमएस में 130 पार्टियां हैं जिनमें एक सौ उनतीस देश और ईयू शामिल हैं। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश जैसे राज्यों में देखा जा सकता है। मेनलैंड एशियन एलिफेंट्स को इंडियन एलिफेंट्स के रूप में भी जाना जाता है। इन्हें 1975 के बाद से साइट्स के परिशिष्ट वन के तहत सूचीबद्ध किया गया है। बात करें बंगाल फ्लोरिकन की तो यह आईयूसीएन रेड लिस्ट में क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में शामिल है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी। क्वेश्चन नंबर सेवन, आपसी सामाजिक व्यवहारों से पशु जो सीखते हैं उन व्यवहारों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? Animal behaviour, animal culture, animal social behaviour या फिर एनिमल सोशल लर्निंग। भारत में आयोजित संयुक्त राष्ट्र वन्यजीव सम्मेलन में पहली बार एनिमल कल्चर को संरक्षण से जोड़ा गया है। आपसी सामाजिक व्यवहारों से पशु जो सीखते हैं, एनिमल कल्चर के जरिए उन व्यवहारों का अध्ययन किया जाता है। इस दिशा में ऐसे कुछ सबूत मिले हैं कि व्हेल, डॉल्फिन, हाथी और अन्य पशु सोशल लर्निंग के जरिए कुछ समझ और कुशलता अर्जित कर लेते हैं। Eastern tropical Pacific sperm whale और नट क्रैकिंग चिंपैंजीज के लिए संरक्षण उपायों पर विचार करने के लिए कुछ प्रस्ताव C M S COP thirteen में प्रतिनिधियों के सामने पेश किए जाएंगे। C M S COP thirteen का आयोजन गुजरात के गांधीनगर में किया जा रहा है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है option B, animal culture. Question number eight, किस मंत्रालय के अंतर्गत राष्ट्रीय संग्रहालय ऐतिहासिक Gastronomika the Indus dining experience नामक प्रदर्शनी की मेजबानी कर रहा है? गृह मंत्रालय, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय, संस्कृति मंत्रालय या फिर कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय। राष्ट्रीय संग्रहालय में historical Gastronomia the Indus dining experience के नाम से एक अनूठी प्रदर्शनी लगाई गई है। यह प्रदर्शनी देश के खान पान के प्राचीन इतिहास पर आधारित है। दिल्ली स्थित राष्ट्रीय संग्रहालय इस प्रदर्शनी की मेजबानी कर रहा है। 25 फरवरी तक चलने वाली यह प्रदर्शनी 19 फरवरी को शुरू हुई। इसमें देश के 5000 वर्ष से भी ज़्यादा पुराने इतिहास को दिखाया गया है। राष्ट्रीय संग्रहालय में सिंधु घाटी सभ्यता काल की कई बेशकीमती कलात्मक वस्तुओं का संग्रह है। यहाँ सिंधु घाटी सभ्यता पर बनी दीर्घा में भारतीय सभ्यता के इस गौरव काल से जुड़े दुनिया के कुछ सबसे महत्वपूर्ण संग्रह हैं। इसमें हड़प्पा के मोहनजोदड़ो से खुदाई में मिली प्रसिद्ध कांस्य प्रतिमा भी है, जिसमें एक युवती को नृत्य मुद्रा में दिखाया गया है।
साथ ही आपको बता दें कि राष्ट्रीय संग्रहालय और वन स्टेशन मिलियन स्टोरीज यानी OSMS द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित इंडस डाइनिंग एक्सपीरियंस पुरातात्विक शोधों, संग्रहालय की कलात्मक वस्तुओं और उनकी विशेषताओं पर आधारित है। प्रदर्शनी में यह भी दिखाया गया है कि खान पान की आदतें मनुष्य के विकास की प्रक्रिया से किस तरह जुड़ी हुई हैं। प्रदर्शनी के मुख्य आकर्षण में से एक इंडस श्रावस्ती सभ्यता के भोजन को चखना भी है। इसे राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त शेफ सब्यसाची गोराई सैबी द्वारा फिर से तैयार करने का प्रयास किया गया था। राष्ट्रीय संग्रहालय OSMS और शेफ सैबी के फैब्रिका के संयुक्त प्रयासों से आयोजित यह प्रदर्शनी सही मायने में अंतर्राष्ट्रीय प्रभाव छोड़ने वाला मेड इन इंडिया कार्यक्रम है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, संस्कृति मंत्रालय। क्वेश्चन नंबर नाइन, हाल ही में अशरफ गनी को किस देश का दोबारा राष्ट्रपति चुना गया है? पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ईरान या फिर इराक? भारतीय राष्ट्रपति ने हाल ही में अशरफ गनी को अफगानिस्तान के राष्ट्रपति के रूप में फिर से चुने जाने पर बधाई दी है। भारत अफगानिस्तान के लोगों की लोकतांत्रिक आकांक्षाओं का समर्थन करता है। साथ ही भारत नई सरकार और लोकतांत्रिक राज के साथ काम करना जारी रखने के लिए प्रतिबद्ध है। अफगानिस्तान की बात करें तो अफगानिस्तान की राजधानी काबुल है। यह दक्षिण और पूर्व में पाकिस्तान, पश्चिम में ईरान, उत्तर में तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान और ताजिकिस्तान और सुदूर पूर्वोत्तर में चीन के साथ अपनी सीमा साझा करता है। यह बखान कॉरिडोर के जरिए भारत के साथ भी सीमा साझा करता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, अफगानिस्तान। आज के सेशन का अंतिम सवाल, हाल ही में कौन एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली दूसरी भारतीय महिला बनी हैं? दिव्या काकरान, नरूहा मात्सुयुकी, नवजोत कौर या फिर निर्मला देवी। दिव्या काकरान ने एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। इसके साथ ही इस चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली वह दूसरी भारतीय महिला बन गई। उन्होंने इस मुकाबले में नरूहा मात्सुयुकी को परास्त किया। आपको बता दें कि नवजोत कौर एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला हैं। उन्होंने यह तमगा 2018 में किर्गिस्तान के बिश्केक में आयोजित पैंसठ किलोग्राम वर्ग में जीतकर हासिल किया था। दिव्या ने पिछले साल के एशियाई चैंपियनशिप में कांस्य जीता था। तो इस प्रश्न का सही जवाब है option A, Divya Kakran. Note कर लेते हैं आज के सेशन का अभ्यास प्रश्न। प्रश्न है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूर्बन मिशन यानी SPMRM की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? 2014, 2015, 2016 या फिर 2017? इस प्रश्न का सही जवाब कमेंट बॉक्स में देना न भूलें। कल कुछ नए सवाल और इस प्रश्न के सही जवाब के साथ हम आपके साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।